हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये NCERT polity का डिस्कशन है और आज का टॉपिक है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग। यह अध्याय 26 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के स्वतंत्र पद की व्यवस्था है। यहां नियंत्रक का जो अर्थ है याद रखिएगा, नियंत्रक का अर्थ है सरकार के समस्त खर्चों पर निगरानी रखना और ऐसा प्राधिकार रखना जो सरकार के वित्त पर नियंत्रण रखे। महालेखा परीक्षक यानी ऑडिटर जनरल का मुख्य कार्य क्या है? ऑडिटर जनरल का मुख्य कार्य है संसद के द्वारा आवंटित धन की देखरेख करना और साथ ही यह देखना कि सरकारी धन का उपयोग उचित तरीके से हो रहा है या नहीं, और साथ ही साथ सरकार को वित्तीय मितव्ययिता के उपाय सुझाना भी इसका महत्वपूर्ण कार्य है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लोक वित्त के संरक्षक होने के साथ साथ देश की संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का नियंत्रक होता है। याद रखिएगा, इसका नियंत्रण राज्य और केंद्र दोनों स्तरों पर होता है। इसका कर्तव्य होता है कि भारत के संविधान एवं संसद के विधि के तहत वित्तीय प्रशासन पर निगरानी रखे। 1976 तक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और अधिकारों की सीमा के अंतर्गत केंद्र और राज्य सरकार दोनों के लेखा परीक्षण और तथा सभी तरह के वित्तीय लेन देन के समस्त लेखे सम्मिलित थे। लेकिन 1976 के संसद के द्वारा पारित एक अधिनियम के माध्यम से कैग को लेखांकन संबंधी दायित्वों से पूर्णतः मुक्त करते हुए उसके कार्य को केवल लेखा परीक्षण तक सुनिश्चित कर दिया गया। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था, क्या कहा था? नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत सौर प्रमुख अधिकारी होगा। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था में भारत सरकार के वित्तीय रक्षकों में से एक होगा। इन वित्तीय रक्षकों में उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग एवं संघ लोक सेवा आयोग सम्मिलित है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कैग की जो संरचना है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक एकल सदस्यीय संस्था है। जो कैग है ये किस प्रकार की संस्था है? एकल सदस्यीय संस्था है। यह भारत के महालेखा परीक्षक विभाग का संवैधानिक प्रमुख होता है और इस विभाग के अन्य अधिकारी पूर्णतः कैग के अधीनस्थ होते हैं। भारत के अन्य राज्यों में कैग के जो एजेंट हैं, अभिकर्ता हैं, इनके रूप में कई अन्य अकाउंटेंट जनरल नियुक्त किए जाते हैं। तो भारत के अन्य राज्यों में कैग के अभिकर्ता यानी एजेंट के रूप में कई अन्य अकाउंटेंट जनरल नियुक्त किए जाते हैं जो राज्य सरकार के लेखाओं की जानकारी कैग को देते हैं।
इनकी नियुक्ति, कार्यकाल और पद मुक्ति, इनसे संबंधित पहलुओं पर फोकस करेंगे। देखिए, कैग की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, याद रखिएगा। कैग की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है तथा वह राष्ट्रपति के समक्ष शपथ जो है ग्रहण करता है। कैग का जो कार्यकाल होता है छह वर्ष या अधिकतम पैंसठ वर्ष के आयु तक, यानी इन दोनों में से, यानी छह वर्ष या पैंसठ वर्ष के आयु तक, इन दोनों में से जो भी पहले पूरा होगा ये अपने पद पर बने रहेंगे। इससे पहले वह किसी भी समय राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र भेजकर पद छोड़ सकता है। कैग को अपने पद से उसी प्रकार से हटाया जा सकता है जिस प्रकार से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, यानी संसद के दोनों सदनों के द्वारा विशेष बहुमत के साथ उसको जो है साबित कदाचार या अयोग्यता पर जो है प्रस्ताव पास करके हटाया जा सकता है। कैग का वेतन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समक्ष होगा। कैग के पेंशन और भत्ते भारत के संचित निधि यानी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर भारित होते हैं। अवकाश प्राप्ति के पश्चात कैग कोई भी सरकारी पद धारण नहीं कर सकता है। कैग के जो कार्य हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे। महालेखा परीक्षक का प्राथमिक उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि संसद के द्वारा आवंटित धन को उसी उद्देश्य से उसी उद्देश्य के लिए व्यय किया जा रहा है जिस उद्देश्य के लिए संसद ने आवंटित किया था, और साथ ही साथ यह भी देखना है कि धन वही प्राधिकरण खर्च कर रहा है जिसे खर्च करने के लिए प्राधिकृत किया गया था, यानी जिस संस्था को खर्च करने के लिए धन दिए गए थे वही कर रहा है या नहीं, इसकी भी ये निगरानी करेगा। लेखा परीक्षक का उद्देश्य यह होता है कि प्रत्येक खर्चे की वित्तीय आलोचना की जाए, यदि कोई अनियमितता पाई जाए तो उस पर उचित कार्यवाही की जा सके। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अधिनियम 1977 के अनुसार कैग निम्नलिखित खर्चों का जो है ऑडिट करता है, लेखा परीक्षा करता है। भारत की संचित निधि पर भारित केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के सभी खर्चों का ये ऑडिट करता है। भारत की आकस्मिक निधि और लोक निधि के सभी खर्चों का ये ऑडिट करता है, लेखा परीक्षा करता है। किसी विभाग के द्वारा किए गए सभी व्यापार, निर्माण, लाभ व हानि की जांच करता है। सरकार के सभी विभागों की जमा पूंजी की जांच करना इसका जो है कार्य है। इसके बाद सभी सरकारी कंपनियों के खर्चे की जांच करना, उन सभी निगमों के खर्चों की जांच करना जिनकी कानून के द्वारा कैग को जो है अनुमति दी जाए। कैग राज्य और केंद्र सरकार के सभी खर्चों की वित्तीय जांच करता है। खर्च कहां किए गए, किस उद्देश्य से किए गए, किस प्राधिकारी के द्वारा किए गए और किन योजनाओं में किए गए, इन सभी प्रकार के प्रश्नों की जांच कैग के द्वारा की जाती है। कैग समस्त सरकारी खरीद और बिक्री की जांच करता है तथा यह देखता है कि इनमें कितनी मितव्ययिता की मतलब कि मितव्ययिता की जा सकती है।
कैग सरकार की समस्त प्राप्तियों की जांच करता है और यह देखता है कि करों और राजस्व की प्राप्तियों में नियम और कानूनों की अनदेखी तो नहीं की गई है, मनमानी तो नहीं की गई है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसी कर या शुल्क की शुद्ध आगमों का निर्धारण तथा प्रमाणन करता है और यहाँ शुद्ध आगमों का जो अर्थ है कर या शुल्क की ऐसे प्राप्तियां जिसमें संग्रहण की लागत सम्मिलित न हो। इसका जो जिक्र है अनुच्छेद दो सौ में किया गया, 297 में किया गया है। कैग सभी प्रशासनिक प्राधिकरणों के खर्चे और प्राप्तियों की जांच करता है। कैग सभी सरकारी विभागों, निगम के खर्चों और खरीद बिक्री इनकी कार्यकुशलता की यह जांच करता है और यह भी देखता है कि क्या इससे बेहतर किया जा सकता था या नहीं। कैग के द्वारा स्वायत्त निकायों के लेन देन, प्रारंभिक रिकॉर्ड खातों, रजिस्टर व प्रतिवेदन की जांच की जाती है। वह निम्न प्राप्तियों और व्ययों का भी लेखा परीक्षण करता है। ठीक है, वे सभी निकाय एवं प्राधिकरण जिन्हें केंद्र या राज्य सरकारों से अनुदान प्राप्त होता है, सरकारी कंपनियां एवं निगमों की आय एवं व्ययों का लेखा परीक्षा करना जब संबंध नियमों के द्वारा जब संबंध नियमों द्वारा अवश्य हो, अन्य नियमों एवं निकायों का लेखा परीक्षा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए नेक्स्ट क्या है, वह केंद्र सरकार के लेखों से संबंधित प्रतिवेदन राष्ट्रपति को सौंपता है जो उसे संसद के पटल पे रखते हैं। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में इसका जिक्र है। और वह राज्य सरकार के लेखों से संबंधित भी प्रतिवेदन राज्यपाल को सौंपता है जो उसे विधानमंडल के पटल पे रखते हैं। कौन? राज्यपाल। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन में इसका भी जिक्र है। वह संसद की लोक लेखा समिति, संसद की जो लोक लेखा समिति है इसके मित्र और मार्गदर्शक गाइडेड के रूप में जो है, गाइड के रूप में ये कार्य करता है। महालेखा परीक्षक संसद का जो है एजेंट होता है, अभिकर्ता होता है और उसी के माध्यम से खर्चों का लेखा परीक्षण कर मतलब कि किया जाता है और इस तरह वह केवल संसद के प्रति जिम्मेदार होता है। तो जो कैग है इसको ध्यान में रखिएगा। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लेखा परीक्षा के लिए परीक्षण, प्रशिक्षण देना भी कैग का महत्वपूर्ण कार्य है। कोई भी मंत्री संसद के दोनों सदनों में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है और कोई मंत्री उसके द्वारा किए गए किसी कार्य की जिम्मेदारी नहीं ले सकता। कैग की जो शक्तियां हैं, जो पावर है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। यह केंद्र सरकार की सर्वोच्च लेखांकन संस्था है जो सिविल न्यायालय के शक्तियों को धारण करती है। इसके अंतर्गत वह किसी विभाग के लेखा प्रपत्र की जांच करता है या कर सकता है और किसी भी विभाग से दस्तावेज भी मंगवा सकता है। कैग और लोक लेखा जो समिति है इसके बारे में चर्चा कर, कर लेते हैं। संसद के द्वारा कैग की जो रिपोर्ट होता है, प्रतिवेदन होता है, इसको लोक लेखा समिति को सौंपा जाता है, यानी पब्लिक अकाउंट कमेटी को सौंप दिया जाता है, जो लोक लेखा समिति के द्वारा कैग की प्रतिवेदन को सरलीकृत किया जाता है क्योंकि कैग की प्रतिवेदन तकनीकी होती है। लोक लेखा समिति अपनी प्रतिवेदन संसद में प्रस्तुत करती है। कैग प्रतिवेदन को समझने में लोक लेखा समिति की सहायता करता है। लोक लेखा समिति के द्वारा प्रतिवेदन को समझने के लिए कभी भी कैग को बुलाया जा सकता है। कैग को सरकार के आय व्यय की देखरेख करने वाली सबसे बड़ी संवैधानिक संस्था का दर्जा प्राप्त है, यानी कैग की भूमिका जनता के धन के रक्षक के रूप में है। कैग की सीमाएं क्या हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, गुप्त सेवा व्यय कैग की लेखा परीक्षा भूमिका पर सीमाएं निर्धारित करता है और इस संबंध में कैग कार्यकारी एजेंसियों के द्वारा किए गए व्यय के ब्यौरे नहीं मांग सकता, बल्कि उसे सक्षम प्रशासनिक प्राधिकारी से प्रमाण पत्र को स्वीकार करना होता है जो व्यय इस प्राधिकार के अंतर्गत किया गया है। कैग की भूमिका कैग की भूमिका व्यय होने के बाद केवल व्यय का लेखा परीक्षा करना होता है, याद रखिएगा। सार्वजनिक निगमों की लेखा परीक्षा में कैग की भूमिका सीमित है। निगमों के साथ इसके संबंध को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में जो है रखा जा सकता है। पहला है, कुछ निगमों की लेखा परीक्षा पूर्ण रूपेण एवं प्रत्यक्ष तौर पर कैग के द्वारा की जाती है, जैसे दामोदर नदी घाटी निगम, तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग, Air India, Indian Airlines Corporation आदि। कुछ निगमों की लेखा परीक्षा निजी पेशेवर लेखा परीक्षकों के द्वारा की जाती है, जो कैग की सलाह पर केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किए मतलब कि केंद्र सरकार के द्वारा जो है नियुक्त किए जाते हैं। यदि आवश्यक हो तो कैग पूरक लेखा परीक्षा कर सकती है। आवश्यक अगर हो तो कैग पूरक लेखा परीक्षा कर सकती है, जैसे कि केंद्रीय भंडारण केंद्रीय भंडारण निगम और औद्योगिक वित्त निगम एवं अन्य। कुछ अन्य निगमों की लेखा परीक्षा पूरी तरह निजी लेखा परीक्षा की जाती है, इसमें कैग की कोई कोई भूमिका नहीं होती है, जैसे में जीवन बीमा निगम, भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state बैंक, भारतीय खाद्य निगम इत्यादि। तो कुछ अन्य निगमों की लेखा परीक्षा पूरी तरह से निजी लेखा परीक्षक के द्वारा की जाती है और इसमें कैग की कोई भूमिका नहीं होती है, जैसे जीवन बीमा निगम में भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state बैंक, भारतीय खाद्य निगम इत्यादि। इसको ध्यान में रखिएगा। इसके बाद कैग की भूमिका पर जो वर्तमान विवाद है इस पर चर्चा करेंगे। देखिए, वर्तमान में अगर बात करें प्रेजेंट में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग के द्वारा कुछ मामलों पर अनुमानित घाटे की बात की जा रही है, जो वर्तमान में विवाद का मूल कारण बना हुआ है। उनमें देखिए, उनमें टू जी स्पेक्ट्रम विवाद प्रमुख है। इन विवादों में टू जी स्पेक्ट्रम जो है प्रमुख है। टू जी स्पेक्ट्रम आवंटन 2008 में जो है पहले आओ पहले पाओ नीति के आधार पर किया गया था, परंतु कैग का मानना था यदि यह आवंटन नीलामी प्रक्रिया के आधार पर किया गया होता तो सरकार को लगभग एक लाख सत्तर हजार करोड़ करोड़ रुपए का लाभ होता, जो कि अनुमानों पर आधारित जांच थी। इसी तरह कोयला ब्लॉक आवंटन में भी घाटा दिखाया गया। टू जी स्पेक्ट्रम और कोयला ब्लॉक के आवंटन में जो है कैग के द्वारा अगर बात करें याद रखिए टू स्पेक्ट्रम और कोयला ब्लॉक के आवंटन कैग के द्वारा अगर बात किया जाए तो भारी अनियमितता का आरोप लगाया गया है और इसमें कैग ने अनुमानित घाटे की संकल्पना का प्रयोग किया है, जो वर्तमान समय में दुनिया के जो है अनेक देशों में प्रयोग किया जा रहा है। इसको ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए, भारत के महालेखा नियंत्रक एवं परीक्षा से, परीक्षक से संबंधित जो अनुच्छेद है, जो आर्टिकल है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। जो आर्टिकल 148 है, इसका जो विषय है, याद रखिएगा, भारत के नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षा के नियुक्ति और पद मुक्ति। एक सौ उनचास का जो संबंध है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा के कार्य एवं शक्तियाँ। आर्टिकल 150 का जो संबंध है, संघ तथा राज्यों के लेखा प्रारूपों के संबंध में राष्ट्रपति को सलाह। आर्टिकल एक सौ इक्यावन में जो मतलब कि उपबंध है, अंकेक्षण प्रतिवेदन रिपोर्ट से भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, तो कौन जो है प्रथम नियंत्रक और महालेखा परीक्षक हुए, कौन वर्तमान में है, ठीक है, कौन कौन है, आपको ध्यान में रखना है, यहीं से प्रश्न सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। तो भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक जो रहे हैं, पहला नाम है वी नरहरि राव, प्रथम है, याद रखिएगा 1948 से चौवन, ठीक है। इसके बाद A K Chandra, A K Rai, S Ranganathan, A Bakshi, Gyan Prakash, T N Chaturvedi, इसके बाद C G Somaiya, V K Sunglu, V N Kaul, Vinod Rai, Shashikant Sharma, Rajiv Mehrishi और गिरीश चंद्र मुर्मू 2020 से वर्तमान। तो मैं दोबारा से इसको रिपीट कर देता हूं। देखिए, जो भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है, नाम याद रखिएगा, पहला नाम आता है श्री नरहरि राव का, इसके बाद ए के चंद्रा, इसके बाद ए के राय, इसके बाद S Ranganathan, A Bakshi, Gyan Prakash, T N Chaturvedi, C G Somaiya, V K Sunglu, V N Kaul, Vinod Rai, Shashikant Sharma, Rajiv Mehrishi, Rajiv Mehrishi 2017 यानी अगस्त 2020 तक रहे और गिरीश चंद्र मुर्मू अगस्त 2020 से वर्तमान तक। तो ध्यान में रखिएगा। देखिए, इसके बाद अगर बात करें तो प्रवासी भारतीय मामलों के मंत्रालय का विदेश मंत्रालय में विलय, इस पर आधारित कुछ पॉइंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगर बात किया जाए तो देखिए, 7 जनवरी, कब? 7 जनवरी 2016 को केंद्र सरकार ने विदेश मंत्रालय के साथ, जो केंद्र सरकार है इसने विदेश मंत्रालय के साथ प्रवासी मामलों के मंत्रालय का विलय कर दिया। इसका उद्देश्य क्या था? न्यूनतम सरकार अधिकतम प्रशासन के लक्ष्य को प्राप्त करना। विदेश मंत्रालय का यह मानना था कि प्रवासी भारतीय मामलों की जो मंत्रालय है इसको अनिवासी भारतीय मंत्रालय के रूप में स्थापित किया गया था।
ठीक है, 2014 में पुनः इसे प्रवासी भारतीय मंत्रालय नाम दिया गया और 2014 से दोनों मंत्रालयों के लिए एक मंत्री और एक राज्य मंत्री बनाए गए, जिन्होंने अनुभव किया, क्या किया गया कि विदेश नीति मंत्रालयों के हितों और उद्देश्यों में जो है स्वाभाविक समानता है। तो जो आ, बात करें तो क्या अनुभव किया गया, अनुभव ये किया गया कि 2014 से दोनों मंत्रालयों के लिए एक मंत्री और एक राज्य मंत्री बनाए गए और जिन्होंने अनुभव किया, क्या अनुभव किया कि विदेश नीति और प्रवासी मंत्रालयों के हितों और उद्देश्यों में स्वाभाविक जो है समानता है। इसी के साथ यह सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन में संघ लोक सेवा आयोग यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में चर्चा करेंगे। यह भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए आप पीडीएफ ले सकते हैं। इसके लिए Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल की कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अभी के लिए इतना ही।